हाँ मैंने नसीब बदलते देखे हैं, जीवन सुधरते देखे हैं, कठनाईयों के पहाड पिगलते देखे हैं, और मजबूरियों के पत्थर को चलते देखे हैं, हाँ मैंने नसीब बदलते देखे हैं, पता है किसके, उन पांगलों के जो किसमत से लड़ जाते हैं, हार नमा बदलते देखे हैं, हाँ, मैंने नसीब बदलते देखे हैं, जै शनीदेव, जै श्री कृष्णा, मेरे प्यारे बच्चो, एक और नया महिना आगया, सितंबर की आज हम बात करने वाले हैं, एक से लेकर के 30 सितंबर तक क्या क्या आपके साथ होने वाला है, आज कल तो पता ही महिने ही चलता, दिन कैसे गुजर जाते हैं, हफते कैसे गुजर जाते हैं, और महिने कैसे गुजर जाते हैं, एक और नया महिना आगया, क्या क्या आपके लिए लेकर के आएगा, सारी बाते डीटेल में डिसकस करेंगे, so let's get started. सबसे पहले इस महिने के फेस्टिवल्स यानि की तीज त्योहार जान लेते हैं, हर ताली का तीज जो है वो 6 सितंबर को मनाई जाएगी, गनेश चतुर्थी 7 सितंबर से लेकर के 17 सितंबर तक होगा, गनेश विसर्जन भी 17 सितंबर को किया जाएगा, 11 सितंबर को राधा अश्टमी यानि की राधा रानी जी का हैपी बर्डे है, उनका प्रकट होटसब होगा, 14 सितंबर को परिवर्तर इकादशी है, 15 सितंबर को वामन देव जी की जैनती है, 18 सितंबर को पित्र पक्ष प्रारंब होगा और 2 अक्टूबर तक चलेगा, सन पि बिल्ले करके आएगा चले जानते हैं, सूर्य जो है, 16 सितंबर को कन्या राशी में अपने मित्र राशी में प्रवेश करेंगे, चंद्रमा जो है, वो सिंग राशी में प्रवेश करेंगे, एक सितंबर को और अंत में भी अपनी ही राशी में गोचर करेंगे, मंगल जो है, सितंबर को तुला राशी अपनी राशी में प्रवेश करेंगे और शनी कुम्ब राशी में अभी वक्री चल रहे हैं 15 नमबर तक वक्री बने रहेंगे राहु मीन राशी में और केतु कन्या राशी में बने रहेंगे जो लोग हमारे चैनल ग्रेहों की बात पर अभी अभी जुड़े हैं, उन्हें सब को बता देते हैं, यह जो राशी फल है, आपने अपनी राशी अनुसार देख रहा है, जो आपकी चंद्रमा के हिसाब से सटीक राशी है, उसके हिसाब से देखें, साथ ही इसमें हम ग्रेहो के हिसाब से है, उसको लीजे, बाकी किसी और के लिए मैसेज हो सकता है, तो उस पर ध्यान मत दीजेगा, वीडियो को छोड़के आभी कहीं मत जाएगा, क्योंकि लास्ट में मैं आपको बताने वाली हूँ कि महा उपाए इस महिने में आपको क्या करना है, पित्र पक्ष आ मतलब या तो आप वहाँ जादा फैनाशली अपने आपको लेकर के अंसर्ण होने वाले है, कुछ लोग बहुत जादा सोचेंगे कि हमें कैसे अपने पैसे को यूज करना है, कैसे अपनी सेविंग्स को कहा इंवेस्ट करना है, कहा लगाना है, हमें कोई लेना चाहिए, कु कुछ लोग का पुराना पैसा अपने किसी जगे पर लगाया हे, वो आपको आसकता है, कुछ लोगों को जमीन में उनोंने कोई पैसा लगाया है, वो बिक के उनको पैसा आसकता है, अगर नहीं आपकी प्रॉपरटी चरडstrong है तो रेन आपको मिल जाएगा, महलब कुछ जम में आप हिसाब किताब जादा जोड़ेंगे इस समय में आप अपने पैसे को लेके काफी सजग हो जाएंगे कि क्या करना है कैसी करना है मैं प्लानिंग का यह मैना है तो इस चीजों के लिए बहुत अच्छा है जो आप की बात करें तो जोड़ में थोड़ा सा पुछ अपु जाती है तो आपका काम करने का मन नहीं कर रहा है जोब में जाने का मन नहीं कर रहा है तो इस तरह की कुछ सिच्वेशन आपकी जॉप में सेप्टेंबर में जो है वो बन सकती है कुछ दों को कंपनी की तरफ से कहीं भेजा जा सकता है कहीं जाने काम ही आपको प्लान बन र बिस्णिश करते हैं business में लिप्र lush अजरी लोब हरती wine का कहले है या बहुत अच्छा समय अगर आपके ये बिख्टेसरे लुप ज्युज करती है कि अगर आरे का तर मैजरली नीजु करती है तो उस समय भी आपके लिए बहुत अच्छा अच्छा है आपके workplace पे फोड़ा तो जिसे पावर कट का प्रॉबलम हो सकता है, या रिग़रिक्रिसिटी का प्रॉबलम हो सकता है, मैं आप बहले कोई бिज्यरी सम्बंधी प्रॉबलम वो रहा है, अगर रिगए लेक्सी तरके का वेर हाउस या फैक्ट्री है, वहां आपको देखने की जरूरत है, कुछ लोगी मशीन भी शट दाउन इस समय में हो सकती है वैसी बिजनस की बात करें तो बिजनस इस समय अच्छा रही का आप पुरानी चीजों को भी हैंडल करते दिखाई दे रहे हैं और नए की तरफ भी आप प्लानिंग कर रहे हैं तो फैनाशली बिजनस पे तो अच्छा ही समय है और थोड़ा समुझे ऐसा लग रहा है जैसे आपके आसपास के जो भी लोग है जाए वो आपका स्टाफ हैं चाहिए आपकी पार्टनर्स है या आपकी फैमिली वाले हैं मतलब बो लोग आपके बिजनस कोई आपके फ्रेंच है वो लुक डाउन कर रहे हैं उन्हें लग रहा है कि इसमें आप इतना कोई स्कोप रहने गया कि आप जबर्दस्ती मतलब ऐसे बना रहे हो लेकिन आपको उन प्लान्स पे पूरा विश्वास होगा और विश्वास र क्या हो रहा है बता दी है अब भाईया यह तो आप भी मुझे बताते हो कि गुरुमा जो आप बताती है बिल्कुल सत्य होता है। चलि ऐसे कुछ लोग के कहानी सुनते हैं फिर आगी कर राशिफल जानेगे। सच में गुरुमा का राशीफल सच होता है, आईए कुछ कमेंट सुनते हैं, यूटुब पर कोई 100% सही बात बताता है वो है गुरुमा, जो भी आप बताए हो गुरुमा मेरे साथ वही होता है, गुरुमा की व्रिशव वाली वीडियो देखी थी, उसमें गुरुमा ने कहा तर ऑप्रेशन नहीं होगा और ऑप्रेशन नहीं होगा, गुरुमा का राशीफल 90% मुझ से मैज करता है, आपकी बाते सच हो गई मेरे साथ, आप जीनियस गुरुमा, बिल्कुल सही गुरुमा राशीफल के लिए, गुरुमा जो कहती है वही सही है, सच में गुरुमा तो परसंट सही पोला धनुराशी के लिए एक रिलेशनशिप के बात करें तो रिलेशनशिप में कुछ लोगों को जो है अपने पार्टनर के हरकतों की वजह से थोड़ा सेट बैक लग सकता है, मन तोट सकता है, दिल तोट सकता है, आपके पार्टनर बहुत जादा जिसे कर दिलेशन दिल थोड़ा। समय मन बना करें और कियो आपको बडेंडर के साथे दोस्तों तो या उनका एड्वेंचर करने का बहुत मन है, अनका इस ममैं बहुत मन उलकुल रहेगा, बिलकुल रोटों क्रेंगे, धर अ बहुत मन करेंगे को मन करेंगे, बहुत पार्ट करे हम खाल रखने की जरूरत है कोई एक फिरा पर डिस्तोबंस करें पर सकता है वह आपके पार्टन पीओग कर सकता है और इसक 선way कुर 원래 को सकते हैं तो तो आपके शिप् sequence की आपके जवचे ऑदीअ मृविन पार्टनर पर थोड़ी नजरये बना हुए जगड़ा भी आपका हो सकता है, ज्यादा लंबा नहीं है, लेकिन थोड़ा सा घरेलो जगड़ा दिखाई दे रहा है, जहां आप वर्सिस बाकी के सारे लोग दिखाई दे रहे हैं, आपकी टीम पर उस समय कोई नहीं होगा और आप अखेले ही सब भारी होगे, हेल्थ की बा अगर जगड़ा दिखाई दे रहे हैं, यह वैसे ही अगर नसों में प्राबल्म हो सकती है, तो अगर नसे आपके ऐसी लग सकता है, चुबन ऐसा कुछ हो रहा है, तो उस पर आपको ध्यान देनी की ज़रूरत है, और थोड़ा सा खाई आपकी घरता हुआ दिखाई दे दे हो सकता है, तो खाने को देख भाल के इस समय में खाईए, अगर रखावा खाना खा रहे हैं, एजुकेशन की बात करें तो भया, एजुकेशन में तो आप तो सपने ही सपने देख रहे हैं, पढ़ना नहीं चा रहे हैं, इस समय में आपको ऐसा लग रहे हैं, हमें तो बहु नहीं हो रहे हैं। चलिए अब बात करेंगे इस महीनी के महा उपाय के लिए। पित्र पक्ष जो है वो प्रारंब हो रहा है जैसे कि मैंने आपको बताया है। अब कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनको ये पता चलता है कि हमारी हुनली में पित्र दोश लगा हुआ है, किसी पंडी जी ने, किसी आस्ट्रोलॉजर ने आपको बता है कि पित्र जो है वो आपके नराज है, आपके पित्र आपको परिशान कर रहे हैं, पहले तो ये बात समझन चाहिए कि पित्र आखिर कौन है, पित्र हमारे ही पोरफादर्स होते हैं, यानि कि हमारी पिताजी, उनके पिताजी, उनके पिताजी, उनके पिताजी, ये पित्र में काउंट होते हैं, या फिर किसी के अकाल मृत्यू अगर हो जाती है, तो उसे भी हम पित्र कहते हैं, शरीर छूटा तो सारे जो दुख होते हैं, जो तकलीफे होते हैं, जो मन मुटाव होते हैं, सब ही छूट जाते हैं, तो इसलिए ऐसी सीजे संभव नहीं हैं, लेकिन फिर भी अगर कोई आपकी घर में ऐसी मृत्य हुई है, जो बहुत जादा किसी के प्राण, दुख के हैं, या उनकी ऐसी कोई बहुत प्रगाड इच्छा थी, वो इच्छा पूरी नहीं हो पाई है, ऐसे में वो आत्माएं अत्रप्त होती हैं, और किसी ना किसी के माध्यम से हमें बताने का प्रयास करती हैं, तो आपने किवल उनकी जो इच्छा है या तो उसको पूरा करना ह हैं, अगर वो नहीं कर सकते हैं या आपको पता ही नहीं है कि किन की इच्छा है और क्या इच्छा थी और क्या आपको पूरा करना है, तो इस तिती में एक और उपाई में आपको बता रहे हैं, आपके घर में जितने भी बेटे हैं, यानि कि जितने भी पूरुष हैं, जित के लिए उनके नाम से एक भंडारा आयूजन करिए जहां गरीब लोगों को आप भोजन कराईए भरपिट अच्छा भोजन कराईए अगर उसमें आपको ये पता है कि आपके जो पित्र थे उन लोगों को ये ये चीजे पसंद थी तो कोशिश कीजिए उन चीजों का ही दान क करें उन चीजों को ही आम भंडारे में शामिल करें अच्छा सा भोजन कराना जैसे किसी को पार्टी शादी कराते हो ताकि जो भी खाए वो आपको दुआएं दे इस प्रकार से करेंगे तो आपके पित्र जहां भी होंगे उनको जरूर ये बात पहुंचेगी उन तक वो ज वित्यु जो है इस कारण हुई थी या ये इच्छा वो पूरी नहीं कर पाएं हैं जैसे फॉर इग्जैंपल कई लोग ऐसे होते हैं जिन्होंने मन में इस संकल्प किया था कि हम अपने जीवन काल में कोई मंदिर बनवाएंगे या देवी का मंदिर बनवाएंगे या कोई स्थान बनाएंगे या बोल रखा था कोई मनत ले रखी थी लेकिन वो उसको पूरा किये बगेर ही इस संसार से गुजर गए तो ऐसे में वो व्यक्ति की जो इच्छा है वो अधूरी रह जाती है तब भी दिक्कत आती है तो कोशिश कीजिए वो पता चल जाए तो उस इच चाते हैं हमसे बड़ी बुजर्ग केवल सम्मान दो प्यार की बाते उनका सम्मान कर लेंगे उनसे प्यार की बाते कर लेंगे वो नहीं है यहां पर तो आप उनकी फोटो लगा करके भी उनसे प्रातना कर सकते हैं उनने याद कर सकते हैं उनके अच्छे कर्म याद कर सकते ह बस इतना ही वो हमसे चाहते हैं, वो हमें अशिरवात जरूर प्रदान करेंगे। और जो लोग अपने वहां पर भंडारा आयूजित नहीं कर पा रहे हैं, तो पित्र पक्ष के ही उपलक्ष में 18 सितंबर को हम भी भंडारे का आयूजित जो है वो करेंगे। तो आप उस दिन उसमें आ सकते हैं या फिर सहयोग दे सकते हैं अगर आने ही सकते तो ताकि आपके नाम से और उनका नाम भी वेच सकते हैं जिनके लिए आप करना चाहते हैं तो आपके नाम से आपके पित्रों के नाम से जो है गरीबों में भंडारा वित्रित किया जाएगा सितंबर का महीना आप सब के लिए बहुत सुख़ जाए, बहुत अच्छा जाए, आप सभी को मैं बहुत जारा आशिरवात दे रही हूँ, जै शनी देव, जै श्री कुष्णा